परमपुजी गुर्देव ने हमें बड़ा विलक्षन यूग में दिया है विज्ञान और अध्यात्म की बात कही गुर्देव ने? कि विज्ञान और अध्यात्म दोनों मिला के चलना चाहिए फिर गुर्देव ने तप और योग की बात कही है कि तप और योग जीवन में जरूरी है, बिना तप के योग अधूरा है, बिना योग के तप अधूरा है, तो उसके तीसरा जोड़ा जो उदनों ने दिया वह यह वाला है, संगठन और साधना, बिना साधना के संगठन अधूरा है, बिना संगठन के साधना अधूरी है, दो दिशी तरूप से, बागी तीन माला एक लिए गुड़ु ने और वयसे कहा है कि ब्राम्ण होने के नाते तुम सब को चुकि हम से जुड़ गये हो, ब्राम्ण होने के नाते व catching शूद को दस माला करनी चाहिए पर ना कर पाओ तो कम से कम तीन माला तो करनी चाहिए तीन माला किसकी? एक माला आत्मकल्याण के लिए दूसरी माला लोगकल्याण के लिए तीसरी माला समस्टे में छाई हुए उपत्यों के निवारण है तो आत्म कल्याण के बिना लोग कल्याण नहीं होगा लोग कल्याण के बिना आत्म कल्याण नहीं होगा यह दोनों एक दूसरे के साथ चलना बहुत जरूरी है सबका हित जब हम सोचते हैं तो अपना भी हित हो जाता है यही आज की धुरी है हम सब एक साथ चले हमारे मन एक साथ काम करें हम एक दूसरे के साथ मिलजूल करके एक दूसरे को आगे बढ़ाते हुए एक दूसरे को ज्यान का लाब देते हुए आगे बढ़े यह जो संगठन सुक्त है यही आज दुरी है हमारी पूरी बाच्चित की यह परमपुजी गुर्देव द्वारा लिखे गए रिगविद सहीता के भाग वास्तों में जो चार है चार भागों में रिगविद लिखा गया है गुर्देव ने सहीता उसका एक सुनब्यमा सुक् इसके जो दूसरी और तीसरी रिचाएं है उनको में ध्यान दे रहा हूं जादा उन पर बोल रहा हूं संगठन संवदधन समवमनान सी जानता में हैं यह स्तुति करने वाले इस्तुताओं आप परस पर मिलजूल कर चले संगठन मिलजूल करके चलना है जब कहीं जाते हैं शादे व्याह में जाते हैं मरात में जाते हैं या अपने दोस्तों में साथ चलते हैं पित्रों में साथ चलते हैं तो हमेशे ध्यान रहता है अपने साथ चल रहे हैं लोग साथ साथ हैं कि नहीं ऐसा नहीं कि नाग उठाया और चल दिये गरदन उठाया और चल दिये और य एक भी कही पीछे रुख जाती हैं, आगे रुख जाते हैं, सासा चलिये, सासा चलने में सुरक्षा है, सासा चलने में आपका बल है, आपके अंदर शक्ति भी रहेगी, अकेले चलेंगे, आप गर बड़ा जाएंगे, कहीं भी कोई ऐसी चीज़ें हो सकती ही, जिससे कि आप हर एक की नईया एक साथ पार कराईए मित्रों, ये जो सूत्र है, साथ साथ चलें इसके बाद है सम्वद अध्वं सम्वद अध्वं का मतलब बता है परसपर स्नेह पुर्वक वारतालाप करें हम क्या रूड जाते हैं करता है, होने के बावजूद, एक ही गुरू के बेटे होने के बावजूद, एक दूसरे से रूड जाते हैं छोड़ी छोड़ी बातों पर शक्ति बीट की प्रॉब्लम है उसने हमें नहीं बुलाया, बाच्चित नहीं करता है अपने मन से प्रेश्विग गिप्ति दे देता है छोड़ी छोड़ी बातों पर हम लोग रूड जाते हैं बैटते नहीं है बैटने के लिए फोकल पॉइंट मना दिया है गुरूदेवन शक्ति बीट सबको वहाँ इखटा होना चीए इखटा होकर के गोश्ट ही करो पर वहाँ तो युद्ध चलू हो जाता है और युद्ध चलू होने के बाद एक दूसरी के पर आरोप प्रत्य रोप लगने लगते है पर अगर हम यह मालना कि गुर्देव के शरीर है तो अगर शक्तिपीट गुर्देव के शरीर है तो वहाँ युद्ध नी होना चीए वहाँ एक शर्द पहले कर ली जाए संगर शर्दों में यह सुत्र को बोल करके कि हम यहाँ किसी तरह का कड़वा एक दूसरी के पती अपमान जनक वारतलाप नहीं करें यह इनकी वज़े से हमारे संगठन में कभी-कभी गड़वड़ी आ जाती है तो परमपजी गुर्देवन का साधना करने वालों का संगठन साधना करने वालों का संगठन अगर साधना की है तो सबसे पहले अहंकार गलना चीए सादना किये तो सबसे पहले मैं मैं सबसे जदा इस संग्ठन बनने में अहम जो है वो बाधा है इस अहम को बाधा को निकालना बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर अहम वो कि बाधा निकल की तो बहुत बड़ी हो जाएगा तो इतनो स्नेह पुरुवक प्रेम पुरुवक आरतलब करें स्नेह और प्रेम किसके प्रती होगा छोटे भाई के प्रती हमारे सहयोगी कारिकरता के प्रती सम्मानी हमारे बड़े बड़े पुरुव जो बुजुर्ग कारिकरता उनके प्रती हमारे भाई जैसे बहन जैसे जो हमारी कारकरता बहने और भाई हैं उनके प्रती आपके मन में इस नहे पैदा होगा तो आप प्रेम से बात करेंगे इस नहे और प्रेम बढ़ाने के लिए आप लोग कुछ करते ही नहीं हो आप मिलते ही नहीं हो एक फिल्म का गाना है आप यूहीं अगर हमसे मिलते रहे कैसे मिलें, भी हर संड़े को मिलो कोई दिक्कत नहीं बेठो, छुट्टी की दिन बेठो और आमंतित करो, मीटिंग और सब लोग बेठो अगर ट्रस्टी और संगठन के काम में काम करने वाले बारती संस्कति धियान परिक्षाम काम करने वाले और विविन प्रकल्पों में काम करने वाले चाहे वो युवा वर्ग के हूँ चाहे वो अंदोलन समुहों के हूँ यह सम मिलके एक साथ बैठने लेगे तो क्या होगा कभी दिक्कत ही नहीं आएगी कई परिशान ही नहीं आएगी सबको एक सुरुप दिखाई पड़ेगा तो इस सम्वो दद्वम जो हैं इसका मतलब है कि प्रेम पुर्वक स्ने पुर्वक वारतालाब करें उसके बाद वो अगले लाइन केते हैं सम्वो मनान से जानता हम हम लोग समान विशारधारा वाले होकर ज्यान अरजन करें समान विशारधारा वाले होकर ज्यान अरजन करें समान विशारधारा होगी तो क्या होगा जो ज्यान होगा वो एक साथ हमरे अंदर जाएगा गुर्दयों के सहित पढ़िए, अखंजोती पढ़िए, एक पेज अखंजोती पढ़कर मीटिंग स्टार्ट करिए, गायतिमन बोल लिया, अब एक पेज मीटिंग के पहले एक पेज अखंजोती के पढ़ेंगे, जो latest आया हो, अपनों से अपनी बात हो, या कोई भी inspiring, कोई पेरगाफ हो, आपको लगता हो कि ये है, पुराना कोई भी एक कुछ हाट के लाया हो, तो उसको पढ़िए, और ग्यान अरजन करिए, गुर्दय ने लिखा है, ग्यान ही सबसे बड़ी महत्पुन चीज है, जो ग्यान का अरजन करना, और अपने अंदर उसको एकत्र करना, असर लगता है, सबसे बड़ा पुरूशारत है, जतना जादा ग्यान आप एकत्र करेंगे, उसी से आपकी संचिति पुर्द्समगदा बढ़ेगी, ग्यान के लावा और कुछ भी चीज कुछ नहीं है, हमारे साथ कुछ नहीं चाथा, हमारे साथ क्यों ग्यान जाता है, और एक दूसरे के साथ मिल करके करें जिस प्रकार पुर्व कालमे सज्जनों ने एक साथ मिल करके यज्ज्यादिकारियों में एक दूसरे के साथ मिल करके ये देव उपासना का करम चलाया था वैसा देवा भागम यथा पुर्वे संजानाना उपास ते, जैसे उन्होंने संगठन के साथ उपास ना की थी, ऐसे तुम भी करो दूसरा सुत्र है समानों मंत्रह समीतिह समानी हेस्तोताओं आप सबकी प्रार्थना एक समानों परमपुजी गुर्देवन ने कौन सी प्रार्थना दी हमको गायत्री मंत्र गायत्री मंत्र की प्रार्थना दी और विविन रूपों में यग्य रूप रभो हमारे ग्यानों हमारी जो प्रार्थना है वो वाली प्रार्थना है गायत्री मंत्र की आर्थि है यह सारी प्रार्थना है जो है एक समानों ऐसा नहीं कि कोई आदमी आ गया बोले हम तो यहां तो दुरगा जी का आरती करेंगे, भोले बाबा कि हम तो पुझारी है, हम तो उनकी आरती करेंगे, तो भीया तुम अलग से कर ले ना, पहले हमारे साथ मिल करके तो गायत्रिमन तो बोल लो, बस, अगर ये एक मन में बात रहेगी, तो हमेशे क्या रहेगा, एक जैसा समानता का भाव रहेगा, अलग-अलग नहीं, अलग-अलग नहीं, पारसपरिक मिलन भेद भाव से रहित, एक जैसा हो, समिती ही समानी, हमारी समिती एक जैसी होनी चाहिए, डिखनी चाहिए, दिखनी चाहिए, क्रिया में भी समानम मनह और हमारा मन जो है वो बेद भाव से रही थो और एक जिसा हो विचार तंत्र मन बुद्ध चित आदी सब मिलकर के एक साथ एक दिशा में चले मन सहचित मेशाम चित में चित बहुत बड़ी बड़ी चीज़ है चित हमारा सबकॉंशिस माइंड है और यह चित जो है यही हमारी सारी के सारी आदतों को हमारे संसकारों को लेकर के पिछले जन्मों से आता है यह चित भी हमारा सब एक साथ मिल जूल करके काम करें जब सहचित मेशाम होगा तो क्या होगा हम सब के चित मिल जूल करके एक साथ हो जाएंगे तो मित्रों यह एक प्रकार का बहुत में दिया है, हेस्त होता हूँ, मैं आपको जीवन को एक ही मंत्र से भी मंत्रत करता हूँ समानों मंत्र भी, मंत्र यह है समानें, वह हविशाज जुहों में, और एक ही आहुती के मार्धियम से आपको में एक करता हूँ इतनों, परमपुजी परिवार कहा जाता था परमपजी गुर्देव ने उनिस सो चब्विस में अपने गुरु का साक्षातकार करके जो प्रेड़ना पाई उसके बाद अखंधीपक जलाया उस अखंधीपक के सामने तब करना चलू किया और उस तब को उन्होंने उनिस सो त्रेपन तक चलाया 27 सा गायति माता की मंदिर बनाने की कल्पना सोचते रहे 52 के एंड में आते आते गुर्देव के मन में असा है जो गुर्दे ने चर्चा में बता है हम लोगों को कि मुझे मुझे लगा कि कुछ हुआ नहीं हमारे शरीर के अंदर मजबूती आ गई सहीयम आ गया नियंतरन आ गय गया बिमार कभी नहीं पड़े सब कुछ ठीक है पर कोई चमतकार तो हुआ नहीं गयति माताओं तो दिखी नहीं गयति माता के दर्शन कब होंगे परमपुज गुर्दे उनने अपने गुरु से पूझा तो उनके गुर्दे वाय उनके उसमें दर्शन में ध्यान में और तो चमतकार देखने के लिए तु इसा कर तो यग्àyों की शंखला कर। उनके प्रिप्न का यग tummy सब आएं साधना करके आए, एक साल की साधना करके साधना के बाद कार्तिक पुर्णिमा दो 1958 में जो यग्य हुआ उस यग्य ने एक बहुत बड़ा संगठन खड़ा कर दिया इस यग्य में एक लाख होताओं द्वारा 101 कुंड में यग्य होना था संपन तो गुर्देव ने एक लाख की कलपना की थी, पर गुर्देव की कलपना के जस्ट अगेंस्ट वही साधक, वही समिधा लेकर, घी लेकर के जो डाला जाना था, सब लेकर के लगबद दस लाख से ज़्यादा के संख्याम पहुँच गया इतना बड़ा कारकम हो गया, इतना बड़ा कारकम हो गया, कि एक संगठन खड़ा हो गया सबके नाम पते नोट कर लिए गए, सबको अखंजोती जाने लगी और अखंजोती पत्र का पढ़ने लगे, लोग निमित उपसे परमपज गुर्देव हिमाले चले गए हिमाले से गुर्देवन ने जो सारे वेदिक वांगमे का अनुवाद प्रसारिद किया आने के बाद उनने हमको युग निर्मान सर संकल्ब दिया, 1962 में और आने के बाद उनने कहा, आप 9 साल का काम हमारा बाकी है नो साल और हम हैं यहां तपहुमी में उसके तपहुमी से हम हिमाले चले जाएंगे तिनके तिनके से मितनो रस्ती बनती है बून-बून से पानी घड़ा बरके पानी घड़ा होता है और इंटों से मिलकर के इमारत बनती है सीखों सीखों को मिला करके बुहारी बनती है हम तो एक ही सीख साप कर देंगे पूरा कमरा, नहीं करके दिखाओ, नहीं कर सकते हैं, छोटी-छोटी चीजों से मिलकर के बड़े-बड़े काम होए हैं, छोटी-छोटी चीजों से, संगठन अगर आपको देखना है, तो सबसे पहला संगठन का उधारन मिलता है, हमारी दु दुटा लोग जाते हैं, प्रजापिता ब्रह्मा के पास जाके कहते हैं, महराज आप हमें बचाईए वो असुर्त हमको मारे जा रहे हैं, आप आशरवाद देते हो उनको, भई वो तब करते हैं, इसलिए आशरवाद देते हैं, और वो एक रेते हैं, चोड-चोड मोसे अशरवाद देते हैं, तो वो तो अवेशा एक रहेंगे, अच्छे लोग कभी एक दूसरे के साथ मिले हैं, अच्छे लोग एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं, तो मित्रों कितना बड़ी बात होती, तो इसलिए गुर्देव ने तया बड़ा संगठन ख़दा किया, उसको यह कहा जा सकता है कि समें सब देव शक्तियों का वो डाला गया है, अंश डाला गया है, एक अकेले ब्रह्मा जी या एक अकेले कुबेर और इंद्र के देखिसे हाँ, हम तिनों को यह आप ले लिए आप बागी सब को क्यों परिशन करते हैं, उन्य नहीं, सभी देवता का एक प्रतीक उसके अंदर है तो मितनों ये देवी शक्तियूं का प्रतीक है इन सब के माध्यम से परमपुज गुर्देव ने अखेले थे 1926 में एक गुरू उनके साथ थे एक गायत्री माता उनके साथ थी जो उनकी अपनी आराद्य थी एक अखंड दीपक उनके साथ था एक तब का प्रतीक एक योग का प्रतीक उनका जब अखंड जब और तब का प्रतीक उनका अखंड दीपक ये दोनों चीज उनके सामने थी व जो भी राष्ट भक्ति की प्रति उनकी हम लोगों के लिए प्रेड़ना बताती है कि उन्होंने जाकर कि उस जमाने में यो जेल में रहे करके लड़ाई लड़ी यह जो गुर्देव का मित्रु संता संगराम में सहवागिता चली यह सब इसके बाद गुर्देव को संगर्थन की बात करने के लिए गुर्देव ने देव शक्तियों को इकत्र किया और नजाने कहां से देवताओं को इकत्ता करकर के जिसके अंदर भी देवतत्तु था गुर्देव ने एक चीज लिखी है जो मैं बताना चाहता हूँ हमने अपने माध्यम से अच्छे- खटा किया गुर्देव केते हैं कि हमें अधिक संगबद और संगठित होना पड़ेगा युग निर्मान योजना की महान योजना को सफल बनाने के लिए हमने एक सुगसू संगठित सेना बनाई अब परिपक विचारों वाले लोगों में से खणी कावेश पैदा करके उनस वह आज असंभव जैसी शेक्चिल्ली की कल्पना लग सकती है यह है 1962 की अकंजोती है पर वह असंभव जैसी शेक्चिल्ली की कल्पना वो पूरी होकर के रहेगी हम जानते हैं क्योंकि हमारा अंतरात्ना बोलता है यह सब होने ही वाला है होकर रहने ही वाला है पित्रों पर बड़ी है इतनी बड़ी जितना बड़ा उसका नाम है और इतना काम बड़ेगा इतना काम बड़ेगा कि बनेगा भी बगड़ेगा भी बदलेगा भी सब कुछ होगा पर बनता चला जाएगा कोई दिक्कत नहीं आगे तुम लोग साथ हो चोड़ना हमारे विचारों से जो प पर चानल लिया और उनसे मिलते तो रहे प्यार तो करते रहे पर काम उनसे लिया जो भले बोलते नहीं थे पर काम करते थे गुरुजी का गुरुजी का काम करने वाले ऐसे लोगों का संगठन गैत्ति परिवार है और यह हजारों लाखों वेक्तियों का संगठन मिलके खड़ हो गया उनीस सोटावन में और उसके बाद उन्हें से कत्तर में गुर्देओं यहां आ गए आपको सबको मालू है कि यहां कई प्रकल्ब चालो हुए ब्रह्मवर्च शोसनस्थान फिर यहां से कई प्रकार की होजना चली उनीस सो सतासी में गुर्देओं उन्हें राष्टिक गुना होता चला गया आपको मालू में गुर्देओं ने शरीर छोड़ा पर ब्रह्मदी प्यग्य हुए और उसके बाद फिर बंदनिया माताजी ने चार साल तक बागडोर समाली जिसमें से चित्रकूट एक यग्या आपकी नजदीक वाली भूमी में संपन हुआ और उसम कि मूल में क्या है वो संगठन का स्वरूप जो गुर्देओं ने शुरू शुरू में देखा आरम में देखा और आरम में देखकर के बनाया है राम और शीराम एक ही हैं हम कई बार गीद काते हैं राम और शीराम एक हैं दुनिया जान न पाई राम और शीराम एक हैं राम क पांच घंटे आराम करने को लगा कभी आराम ने किया कश्टी कश्ट जीवन भर कश्टी कश्ट लोगों की दुनिया भर की उपहास दुनिया भर की गालियां सब सुनने के बावजूद भी गुर्दियों संक्रटन खड़ा करते चले गए हमारे मिशन की जो आधार शिला है वो आध्यात में तंत्र पे रखी हुई है गुर्दियों ने नेतिक करनती की प्रिष्ट भूमी पर बहुत दिक और सामाजिक करनती रखी है लोगों ने बहुत दिक करनती की बात की सामाजिक क्रांते की बात की पर नेतिक क्रांते की बात ने की परमपुजी गुर्दय ने नेतिक क्रांते की आधार पर बहुत दिक और सामाजिक क्रांते की बात की है इसलिए अगर कहीं कोई परिवर्तन आएगा जुक परिवर्तन होगा तो इसी के मात्यम से होगा और उसमें आप सबकी भूमिका होगे संगठन की भूमिका सबसे बड़ी भूमिका संगठन की भूमिका संगषद्वम समदध्वम संभो मनांसी जानता इसमें तो सबसे बड़ व्यक्ति के रूप में अपने आपको ऐसी एक इकाई मनाएं जिसके माध्यम से एक माहौल इतना बड़ा खड़ा हो जाए जो लोगों को लगे कि व्यक्ति बदलना संभव है लोगों को बड़ा मुश्किल लगता है कि व्यक्ति बदल सकता है व्यक्ति बदलना संभव है और व्यक्ति बदल सकता है तो उसके लिए क्या करेंगे हम परमपुजी गुर्देव ने ये व्यक्तित्त का परिशकार ही व्यक्ति निर्मान है ये कहा परमपुजी गुर्देवने हमें समाज में उता रहा है समाज में उता रहा है समाज में कई तरह की लोग होते है नदी में फेका है गुर्देवने तलाब में फेका है लहर वाले तलाब में या तो हम डूबेंगे या तेरना सिख जाएंगे तेरना सिखाने के लिए क्या करता है वो ले जाता है किडारे खड़े के देखता है तो देखते हैं तलाब कैसा है उसका धक्का देता है वो धक्का देने के बाद क्या करता है हाथ पाँ मारो हाथ पाँ मारो निकलाओगे मरे क्या करे तो इसके बज़ाए तो हाथ पा भी मार ले, हाथ पा मारते मारते तेरना सी लिया थे गुर्देव ने हमको तेरना सिखाया है पहली बार जब कानपूर में प्रोचन देने के लिए गुर्देव मुझे ले गए अपने साथ मैंने सूचाँ गुर्देव तो ने बेट से घुर्देव बोलेंगे उसके पीछी में पुछल ले के तरह उसे कुछ थोड़़जा से बोल दूँगा जैसे गुर्देव ने प्रोचन मुझे लिख कि दिया आ वही बोल दूँगा मैंने का, इसलिए तो कहता हू आपको थोड़े-थोड़े दिन लिखने गा अभ्यास करने दो, में डॉक्टर हूँ, मैं वेग्या नहीं कूम, मुझे का परपरचर हूँ, नहीं हमता मुझे, तो गुर्देff Mahar नहीं का, शीखओ की कैसे, सीखओ की कैसे, तो गुर्देff Mahar नही सारे material ready होना चाहिए दिमाग में, पुरे-पुरे, कहीं भी ऐसा नो हो कि आप बोल दें, या तो डूबेंगे, तेर ना सीख जाएंगे, कर्म में कुशलता हम सीख जाएं, कीचड में लीन न हो जाएं, पानी में कीचड भी है, पानी भी है, तो कीचड में लीन न हो जाएं, ह आप अपने आप से करिये, how better and how best you can present yourself, कितना बढ़िया आप अपने आपको प्रेजेंट कर सकते हैं, आज के तुलना में कल कितना बढ़िया कर सकते हैं, या आप देखिए, हम कितना अच्छा बोले यह नहीं, हम कितने अच्छे कर्म हमने किये, इस पे आप अपना निर्ध अब आप शांतिकुंज वीडियो यूट्यूब चानल देखें, कभी भी कहीं भी, डाउनलोड करें, शांतिकुंज वीडियो मुबाइल आप, उपलब्द है Google Play Store एवं Apple Store पर भी हमारे यूट्यूब चैनल शांतिकुंज वीडियो गायत्री परिवार को सब्सक्राइब करें, इवं बेल आइकन जरूर दबाएं, ताकि गायत्री परिवार की विभिन गतिवीधियों की जानकारी आपको मिलती रहे